हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और आज मैं चर्चा करूंगा कि जब कभी नरेंद्र मोदी पर कोई सवाल होता है, उनके किसी फैसले की कोई आलोचना होती है, चाहे वह संविधान से जुड़ी हो, सिस्टम से जुड़ी हो, अपराध से जुड़ी हो, प्रशासन से जुड़ी हो और अब वो सनातन से जुड़ी हो, उस सवाल का जवाब देने की बजाय, लोगों की उस पीड़ा को दूर करने का कोई उपाय करने की बजाय उनके समर्थक लोगों में फूट डालने लगते हैं। जी हां, लोगों में फूट डालने लगते हैं। याद करिए 2015 में जब भीड़ ने अखलाक के घर में घुसकर उसको मारा था, तब यह कहकर बचाव किया गया कि वो तो मुसलमान था, यानी तब भारतीयों को हिंदू और मुसलमान में बांटा गया। फिर इसके बाद कठुआ में रेप हुआ, छोटी सी आठ साल की बच्ची के साथ कई दिनों तक बंधक बनाकर भूखे प्यासे रेप किया गया और फिर उसके सिर पर पत्थर मारकर उसके उसे कुचल दिया गया। गरीब बच्ची थी वो, भीख मांगने वाले बंजारे की बच्ची थी। जब उस समय सवाल उठा तो उस समय भी यही कहा गया कि वो मुस्लिम लड़की थी। लोगों को लगता रहा कि ये तो हिंदू मुस्लिम की ही राजनीति करते हैं, ये भारतीयों को केवल हिंदू और मुसलमान में बांटने वाले लोग हैं। कुछ लोग इस भ्रम में रहे कि ये हिंदुओं को ऊपर उठाने के लिए कह रहे हैं, यानी हिंदुओं को ऊपर उठाने के लिए मुसलमानों का कत्लेआम करना, लिंचिंग करना, उनकी बेटियों के साथ रेप करना ही रास्ता है। कुछ लोग इस भ्रम में, इस मूर्खता में आते रहे। लेकिन जब आगे कारवां बढ़ा, जब ओलंपिक पदक विजेता, गोल्ड मेडल विजेता, पद्मश्री और द्रोण पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार अवार्डी बेटियां जब आरोप लगाने लगी बलात्कार का, यौन उत्पीड़न का, तब तब जातियों की बात आ गई, ये जाटों का मामला है। जब किसान सरकार पर आक्षेप किए तो ये पंजाबियों का मामला है, जाटों का मामला है, खालिस्तानी कह करके उनको लांछित किया गया। यानी कभी जो भारत के लोगों को हिंदू और मुसलमान में बांट रहे थे और बांटकर सत्ता में आए थे, जब उनके किसी कारनामे पर सवाल हुआ तो उन्होंने हिंदुओं को भी फिर जातियों में बांटकर काम किया। ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि अभी जब भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी के पक्षपातपूर्ण आचरण पर जब सवाल उठाया गया और उसी नाते उनके किए गए कार्य पर मिमिक्री की गई, तब वो फिर अपने को जात के खोल में ले आए और बोले कि हम तो जाट हैं, जाटों का अपमान है। यानी ये लोग अपने गलत कामों को बचाने के लिए धर्म और जाति को चद्दर की तरह ओढ़ते रहे हैं।
या उसको एक बोरे की तरह लोगों को ढकने के लिए प्रयोग में लाते रहे हैं। किसी की भी जायज आवाज को बंद करने के लिए यही काम ये करेंगे। लेकिन अब क्या, कम से कम धर्म को लेकर लोग मुगालते में थे कि ये धार्मिक लोग हैं, धर्म को आगे बढ़ाते हैं। रोक कर एक बात समझा दूं, बलात्कारियों का साथ देने वाले धार्मिक हो ही नहीं सकते दोस्त। और जो लोग ऐसे बलात्कारियों के सहयोगियों को धार्मिक मानते हैं उनसे बड़ा कोई पातकी इस देश में नहीं है, चाहे वो किसी भी धर्म को मानने वाले हों। लेकिन अब क्या, जब ram mandir पर सवाल उठा है कि अधूरे मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम कैसे किया जा रहा है, बिना ध्वज के किसी मंदिर में, बिना ध्वज, जब यह सवाल उठाया गया हमारे शंकराचार्यों द्वारा, हिंदू धर्म के शंकराचार्यों द्वारा, कि बिना पताका के प्राण प्रतिष्ठा कैसे होगी, पूजा कैसे होगी, तो अब क्या, चंपत राय सनातनियों में फूट डाल दी। देखिए ये लोग क्या करते हैं, फूट डालो और अपने पर उठ रहे सवाल को किनारे लगाओ। किस मंदिर का शाक्तों से, शैवों से, वैष्णवों से, किसी से क्या मतलब, ये तो रामानंद संप्रदाय का मंदिर है। ध्यान देना दोस्तों, ये वही लोग हैं जो अगर कहीं जगदलपुर के आदिवासी कहीं ईसा मसीह को मानने लगेंगे तो कहेंगे हिंदुओं का धर्म परिवर्तन होता है, जाकर के वहां चर्च जलाते हैं। और जब इनके गलत कारनामे पर मंदिर को लेकर सवाल हुआ तो इन्होंने हिंदुओं को ही बांट दिया, शंकराचार्य का अपमान करके कहा कि शंकराचार्य को बोलने का अधिकार नहीं है, कौन इनको पूछ रहा है, यहां शंकराचार्यों का क्या काम। यानी जब कभी इन पर सवाल उठेगा तो जो सवाल उठाएगा उसको ये अलग थलग करने के लिए विभाजनवादी बात करते हैं। ये विभाजनकारी लोग हैं, ये विध्वंसकारी शक्तियां हैं, इन्हें कभी किसी अच्छे काम से लेना देना नहीं है। इनके नेता वे लोग रहे हैं जो बाबरी मस्जिद को गिराने के लिए भीड़ को बुलाए, नारे लगाए, लोगों में जोश भरे, उस काम को करवाए, श्रेय भी लेते हैं, वोट भी लेते हैं, लेकिन अदालतों में जाकर के सब के सब शपथ पर झूठ बोले, शपथ पर। अब मैं ये क्यों बताऊं आपको कि गीता हाथ में लिए थे कि कुरान लिए थे? शपथ पर झूठ बोले हैं कि हम तो नहीं थे, हम नहीं जानते, मुकर गए। ये कोई भगत सिंह और राजगुरु नहीं है ये लोग जो जाके अदालत में सीना तान कर कहेंगे कि जी हां असेंबली में बम हमने फोड़ा है, तुम्हें जो कहना है और जो करना है करो। ये वे लोग नहीं हैं। कमजोर पाएंगे तो गर्दन काट देंगे और मजबूत पाएंगे तो चरण में लौट जाएंगे, ऐसे लोग हैं ये लोग।
मैं फिर से सबको आगाह करना चाहता हूं कि जिन लोगों ने संविधान की नहीं सुनी और सनातन को भी अब बांट रहे हैं, टुकड़े टुकड़े कर रहे हैं, वे दूसरों पर टुकड़े टुकड़े होने का आरोप लगा देते हैं। तो जरा ध्यान देना है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप शंकराचार्य में आस्था रखते हैं कि नहीं रखते हैं। सनातन धर्म या हिंदू धर्म इसीलिए जाना जाता है कि वो किसी एक पंथ, एक विचार, एक भाव की बात ही नहीं करता, वो बाध्यता की बात नहीं करता। वो सबको खुली स्वतंत्रता देता है कि जिसको मन करे वेद को माने न माने, आस्तिक हो नास्तिक हो, वो बौद्ध को माने कि गुरु नानक को माने कि महावीर स्वामी को माने, बहुत उदार विचार है ये। लेकिन ये लोग उस उदारता को नहीं अपनाते। सनातन में राम सबरी के राम के रूप में चित्रित होते हैं। इनके राम हर समय न जाने किस पर तीर चढ़ाए हुए हैं। इनके राम के साथ सीता नहीं होती, इन्होंने स्त्री पुरुष को बांट दिया। ये राम के आदर्श को नहीं मानते, क्योंकि राम जब पूजा कर रहे थे तो उन्होंने सीता को वहां बगल में बैठाया था, बाध्यता थी। राम के आचरण से, राम के आदर्श से आप सहमत हो न हो, माने न माने, ये हमारे आपकी स्वतंत्रता है जो संविधान देता है। लेकिन ये तो राम को मानने वाले हैं ना। तो फिर ये बताएं कि कोई भी व्यक्ति जिसका विवाह हुआ है और जिसकी पत्नी या पति ने दूसरा विवाह कहीं और नहीं किया है, वह तो है उसी का पति पत्नी। कानून की नजर में, मैं कानून के विद्यार्थी के नाते बता रहा हूं कि आज भी कानून में नरेंद्र मोदी और उनकी पत्नी का विवाह कायम है, वो पति पत्नी हैं। और यह बात मैं ही नहीं कह रहा हूं, निर्वाचन आयोग में जब लोकसभा का फॉर्म भरते हैं नरेंद्र मोदी जी तो अपने को विवाहित लिखते हैं और पत्नी के रूप में जसोदा बेन लिखते हैं। तो आपके निजी संबंध चाहे हो या न हो, जब आप सार्वजनिक मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करने आ रहे हैं तो बिना पत्नी के कैसे आ सकते हैं आप? यह तो राम के आदर्श के आधार पर ही आपसे सवाल होगा। हमको और आपको सबको आजादी है कि राम को मानिए न मानिए, संविधान आजादी दे रहा है, समझिएगा दोस्तों। लेकिन जो ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा करने आ रहा है वह तो राम को मान रहा है ना, तो उसे कैसे आजादी मिल जाएगी कि राम के आदर्श को माने न माने? तो ऐसे प्रश्नों से बचाने के लिए ये चंपत राय जैसे लोग जिन पर तमाम घोटालों के आरोप लगे हुए हैं, विष्णु का अवतार घोषित कर देंगे। ध्यान देना, आसाराम भी अपने को कृष्ण का अवतार कहता था, राम रहीम भी अपने को कृष्ण कहता है। उस पर बलात्कार और हत्या के जुर्म साबित हुए हैं और उनको सरकार में बैठकर जो पेरोल पर छोड़ रहा है उसको ये विष्णु का अवतार बता रहे हैं। जिसके राज में बलात्कारी छोड़े जाए वो विष्णु का अवतारी हो गया।
कहां जा रहा है सनातन, कहां जा रहा है हिंदू धर्म? किस तरह के प्रतीकों को, किस तरह के आचरणों को हिंदू धर्म और सनातन को मानने वाले लोग अपने जेहन में, अपने दिमाग में बैठा रहे हैं। बहुत मुश्किल से 19वीं 20वीं सदी में समाज सुधार चला करके हिंदू धर्म की कुरीतियों को हटाया गया है, जिससे इसका अच्छा चमकता हुआ रूप आज कुछ हमको दिख रहा है। अभी भी बहुत कुछ सुधार करना बाकी है, जैसे जाति भेद, छुआछूत बहुत हद तक बची हुई है अभी। इन सबको खत्म करके संविधान के अनुसार अच्छा देश बनाना है और धर्म की आस्था को सबकी अपनी अपनी निजी आस्था, निजी स्वतंत्रता करके मुक्त करना है। ऐसे में हमारे धर्म में जहां कहीं अच्छी कोई बात है वह तो हमारे लिए हर तरह से विचारणीय है, हर तरह से अनुकरणीय और पूजनीय है, जिसमें एक है पत्नी को बराबर का दर्जा होना। कौन सी ऐसी व्यस्तता है कि जो कोई व्यक्ति इस आधार पर पत्नी के पास न जा छोड़ दे कि वह राजकाज कर रहा है, उसकी इतनी व्यस्तता है। राम जी तो चले गए और राक्षसों का वध करके चले आए, वो तो पत्नी को साथ में ही लेकर गए थे। ये कौन कहता है कि व्यस्तता है? व्यस्तता के बहाने तमाम व्यसनकर्ता भी पत्नियों के पास नहीं जाते हैं। हम सब गांव, परिवार, गली मोहल्ले में देखते हैं ऐसे लोगों को। तो क्या यह व्यस्तता का आडंबर एक काम नहीं करेगा? तो मैं फिर से यह ध्यान दिलाना चाह रहा हूं कि जब वोट लेना है तो हिंदू, लेकिन जब शिकायत आप करोगे तो आप जाट हो, आप पंजाबी हो, सिख हो, किसान हो, खालिस्तानी हो। तो फिर बीएचयू में, बीएचयू में ट्रिपल इंजन की सरकार के रहते प्रधानमंत्री के लोकसभा क्षेत्र में सुरक्षित इलाके के भीतर उस सुरक्षा का लाभ लेते हुए भाजपा आईटी सेल का भेड़िया रात में शिकार करता था और पुलिस उसको बचा रही थी। आज तक बुलडोजर नहीं गया। दोस्तों, कल तक आप लोग लिख रहे थे ना कि घर पर अगर भाजपा लिख जाएगा तो बुलडोजर नहीं जाएगा। अब आप लिखिए बलात्कारी, तब भी बुलडोजर नहीं जाएगा। आखिर बलात्कारी तो बलात्कारी है, बलात्कारी है तो उसका स्वागत हो रहा है, ऊंचे ओहदे मिल रहे हैं। यही राम राज्य है। सांसदों को बाहर करके कानून पारित करने वाले लोग न संविधान के हैं न संसद के हैं। वैसे ही शंकराचार्यों को मंदिर से बाहर करके पूजा करने वाले लोग सनातनी भी नहीं हैं। इस वीडियो में इतना ही। आप तार्किक बातों के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। आप सभी का धन्यवाद।